ठीक, तो हेडिंग डालिए TESTING OF DC MACHINE। तो डीसी मशीन में जो हम टेस्टिंग करते हैं इसमें एक होता है ब्रेक टेस्ट, ब्रेक टेस्ट, ठीक, एक होता है इसमें स्विनबर्न टेस्ट, एक होता है हॉपकिंसन टेस्ट और एक होता है रिटार्डेशन टेस्ट और एक होता है फील्ड टेस्ट। तो इतने ये टेस्ट हैं जो हम डीसी मशीन में पढ़ते हैं। तो जो ब्रेक टेस्ट है ये कैसा मेथड है? तो डायरेक्ट टेस्ट मेथड है। ठीक, तो याद रखना है कि जो ब्रेक टेस्ट है वो कैसा टेस्ट मेथड है? डायरेक्ट टेस्ट मेथड है। तो डायरेक्ट टेस्ट मेथड का मतलब क्या होता है? इसमें जो डायरेक्ट हम क्या करते हैं, मशीन पर लोडिंग करते हैं और डायरेक्ट मशीन पर लोडिंग करके जो आउटपुट पावर है उसकी वैल्यू को डिटरमाइन करते हैं, तो उसको बोलते हैं डायरेक्ट टेस्ट मेथड। दूसरा जो हॉपकिंसन मेथड है इसको बोलते हैं रीजनरेशन, रीजनरेटिव टेस्ट मेथड है। तो रीजनरेटिव टेस्ट मेथड क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें हम टू मशीन्स का यूज करते हैं, एक मशीन को एज अ मोटर और दूसरी को क्या करते हैं, एज अ जनरेटर यूज करते हैं। एक मशीन का आउटपुट दूसरे के लिए क्या होता है, इनपुट। तो ये यहाँ पे क्या कर रहा है, रीजनरेशन कर रहा है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, रीजनरेशन टेस्ट बोलते हैं। तीसरा होता है यहाँ पे, नेक्स्ट होता है यहाँ पे रिटार्डेशन टेस्ट। तो रिटार्डेशन टेस्ट को ही हम क्या बोलते हैं, रनिंग डाउन टेस्ट। क्या बोलते हैं, रनिंग डाउन टेस्ट। ठीक, तो यहाँ पे ये जो टेस्ट है, इन टेस्ट को आप किसमें यूज करते हो? ठीक, ऐसा काम करते हैं, इसको हटा देते हैं अभी। तो इन टेस्ट को, इन तीनों टेस्ट को हम कहाँ पे यूज करते हैं? तो इसको यूज करते हैं शंट मशीन। तो किसमें यूज करते हैं? जो कांस्टेंट फ्लक्स की मशीन है, शंट मशीन है, उसमें इन तीनों टेस्ट का यूज करते हैं। ठीक, जो फील्ड टेस्ट है इसका यूज किसमें करते हो? ओनली सीरीज मशीन। तो जो सीरीज मशीन है उसमें आप इस टेस्ट का यूज करते हो। अब जो ब्रेक टेस्ट है इसका यूज किसमें करते हैं? स्मॉल डीसी मशीन। ठीक है, अब वो स्मॉल डीसी मशीन सीरीज भी हो सकती है या फिर वो शंट भी हो सकती है। ठीक, तो याद रखना है शंट और सीरीज कुछ भी हो सकती है, बट स्मॉल डीसी मशीन में इसका यूज करते हैं। तो ब्रेक टेस्ट के द्वारा हम क्या डिटरमाइन करते हैं? तो मोटर के आउटपुट को हम डायरेक्ट क्या करते हैं, मेजर करते हैं।
इसके आउटपुट को क्या बोलते हो आप यहाँ पे मेजर करते हो, ठीक। तो इसका आउटपुट मेजर करने के बाद में एफिशिएंसी को क्या करते हो आप, कैलकुलेट करते हो। तो एफिशिएंसी क्या होती है, output power upon input power. तो एफिशिएंसी को क्या करते हैं हम, कैलकुलेट करते हैं। तो याद रहेगा ब्रेक टेस्ट एक डायरेक्ट टेस्ट मेथड है, स्मॉल डीसी मशीन में करोगे, चाहे वो सीरीज हो या फिर शंट हो, ठीक। इससे हम क्या मेजर करते हैं, मशीन का आउटपुट मेजर करते हैं, ठीक। और आउटपुट मेजर हो जाता है तो क्या करते हैं, एफिशिएंसी को कैलकुलेट करते हैं। तो ये जो मेथड है ये कैसा मेथड है, तो ये एक फुल लोड मेथड है, फुल लोड मेथड है, ठीक है। तो फुल लोड मेथड क्यों है, क्योंकि मशीन के ऊपर क्या कर रहे हैं हम, लोडिंग कर रहे हैं। तो हमने देखा था कि इसके शाफ्ट पे क्या करते हैं हम, यहाँ पे लोड अप्लाई करते हैं, है ना। जो इसका शाफ्ट होता है, इसके शाफ्ट पर पुली लगा करके पुली के एक एंड को क्या करते हैं, स्प्रिंग जो मीटर होता है, बैलेंस मीटर, उसके द्वारा फिक्स कर देते हैं। और दूसरे एंड पर क्या करते हैं हम, यहाँ पे रोप के ऊपर में, रस्सी के ऊपर में यहाँ पे ब्लॉक्स को, वुडन ब्लॉक्स को सस्पेंडेड करते हैं यहाँ पे, ठीक। तो एक होता है आपका ये W1 और एक होता है W2, तो दोनों का क्या ले लेते हैं, डिफरेंस, ठीक। तो इससे हम आउटपुट को क्या करते हैं यहाँ पे मेजर करते हैं। तो आउटपुट पावर क्या होती है, तो टॉर्क इनटू क्या होती है यहाँ पे, ओमेगा होती है, ठीक। तो टॉर्क क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्टेंस होता है, है ना, फोर्स इनटू डिस्टेंस होता है। तो यहाँ पे डिस्टेंस हम किसका लेते हैं, ये रेडियस इसकी लेते हैं, ठीक। और फोर्स किसके इक्वल होता है, तो force W1 one minus W two, दोनों वेट का डिफरेंस, कितना वेट है ना केजी में, ये केजी में होता है, न्यूटन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, 9.81 से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये नेट फोर्स इन न्यूटन हो जाएगा, इनटू क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा, और ओमेगा की वैल्यू यहाँ पे रख देंगे, तो ओमेगा की वैल्यू हो जाएगी टू पाई एन, तो टू पाई एन ये ओमेगा की वैल्यू हो जाएगी, ठीक। तो ये हमारी क्या हो जाएगी, आउटपुट पावर हो जाएगी। तो इन सबको मल्टीप्लाई कर लेंगे, दोनों वेट का डिफरेंस, ठीक है, किलोग्राम में रहेगा, 9.81 से मल्टीप्लाई करके उसको न्यूटन में कन्वर्ट कर लेंगे, रेडियस ऑफ पुली हो जाएगी, ठीक है, इंटू ओमेगा यानी टू पाई एन, जहां पे एन किसमें रहेगा, आरपीएस में, ठीक, क्योंकि पावर जो है आपकी किसमें रहेगी, वॉट में रहेगी। तो ये आपकी आउटपुट पावर हो जाएगी, और मोटर को जो इनपुट पावर आप दे रहे हो, इनपुट पावर क्या होती है, वोल्ट एम्पियर, इसको आप अमीटर वोल्ट मीटर से मेजर कर लेते हो और डिवाइड करके क्या करोगे आप, एफिशिएंसी को कैलकुलेट कर लोगे, ठीक।
इसके बाद में होता है स्विनबर्न टेस्ट। तो इतना याद रहेगा, है ना। स्विनबर्न टेस्ट जो होता है ये कैसा टेस्ट है, तो no load test method, no load test method है, ठीक है। तो इसमें हम मशीन की लोडिंग नहीं करते हैं, नो लोड पर ये टेस्ट करते हैं। तो नो लोड पर टेस्ट करके हम क्या पता कर लेते हैं कि नो लोड पर मोटर का जो आर्मेचर है वो जो पावर ड्रॉ कर रहा है नो लोड की कंडीशन में, ठीक, तो उसके कारण आर्मेचर में कौन-कौन से लॉस होते हैं। तो एक तो होता है आर्मेचर में no load armature copper loss होगा, प्लस क्या होगा, फ्रिक्शन लॉस होगा, प्लस क्या होगा, आयरन लॉस होगा, ठीक। तो ये जो लॉस होते हैं कैसे होते हैं, कांस्टेंट होते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, स्ट्रे लॉस बोलते हैं, ठीक, या रोटेशन लॉस भी बोलते हैं उसको। तो ये जो कांस्टेंट लॉस हैं इनकी वैल्यू को हमने अलग कर लिया। अब हमको पता चल गया कि भाई कांस्टेंट लॉस कितना है। मान लो ये कांस्टेंट लॉस जो है आपका, मान लो यहाँ पे है हंड्रेड what है, ये पता चल गया कांस्टेंट लॉस आपका हंड्रेड what है। Any value of armature current, armature current की किसी भी वैल्यू पे हम क्या करेंगे, आर्मेचर कॉपर लॉस निकाल लेंगे, प्लस इसमें क्या करेंगे, शंट फील्ड कॉपर लॉस को कैल-, कैलकुलेट कर लेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, टोटल लॉस हो जाएगा, टोटल लॉस मिल जाएगा। तो at any value of armature current हम टोटल लॉस जो है मशीन का पहले से डिटरमाइन कर लिए। अब लॉस यदि आपको मिल गया है तो आप क्या कर लोगे, एफिशिएंसी को कैलकुलेट कर लोगे। एफिशिएंसी कैलकुलेट करने के लिए हमको किसकी आवश्यकता होती है, लॉस की। तो यदि लॉस मिल जाएगा तो उसकी एफिशिएंसी को कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम एफिशिएंसी को कैलकुलेट करते हैं। तो मैंने बताया मोटर के केस में कैसे एफिशिएंसी कैलकुलेट करते हैं और जनरेटर के केस में कैसे एफिशिएंसी कैलकुलेट करते हैं। तो मोटर के केस में हम कैसे एफिशिएंसी कैलकुलेट करते हैं, तो मोटर के केस में हम लिखते हैं यहाँ पे जो इनपुट पावर है, है ना, मोटर के केस में क्या लिखेंगे, इनपुट इलेक्ट्रिकल पावर माइनस क्या लिखेंगे, टोटल लॉस अपॉन क्या लिखेंगे, इनपुट। जनरेटर के केस में एफिशिएंसी कैसे कैलकुलेट करोगे, तो जनरेटर के केस में लिखोगे आउटपुट पावर, ठीक, आउटपुट पावर प्लस जो आपने लॉस कैलकुलेट किए हैं। तो इस तरह से सभी मेथड इसको छोड़ के, ठीक है, इसमें भी आप ऐसे निकाल सकते हो, है ना, इसमें भी ऐसे निकाल सकते हो, लेकिन इसमें क्या होता है, हम लॉस नहीं पता होता है, इसमें हम सीधा आउटपुट पावर निकालते हैं, है ना। तो यहाँ पे इस तरह से क्या करेंगे हम, जो हमारी एफिशिएंसी है उसको कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक। दूसरा कि ये जो मेथड होता है स्विनबर्न टेस्ट जो होता है, नो लोड लॉस मेथड है ये, है ना, तो नो लोड लॉस मेथड है, तो इस टेस्ट को करने के लिए हमको क्या चाहिए, small power, small power requirement होगी, है ना। इस टेस्ट को कंडक्ट करने के लिए कितनी पावर की रिक्वायरमेंट होगी जो कि नो लोड लॉस के इक्वल होगी। तो small amount of power required होती है इस टेस्ट को कंडक्ट करने के लिए, इसलिए ये टेस्ट कैसा होता है, इकोनॉमिकल होता है। ठीक है, तो इस टेस्ट को क्या बोलेंगे, ये टेस्ट कैसा है, इकोनॉमिकल टेस्ट है। तो यदि पूछेगा कि कौन सा टेस्ट इकोनॉमिकल टेस्ट होता है, तो स्विनबर्न टेस्ट जो है ये इकोनॉमिकल टेस्ट है, क्योंकि इस टेस्ट को कंडक्ट करने के लिए हमको स्मॉल पावर की रिक्वायरमेंट होती है जो कि नो लोड लॉस के इक्वल होता है। ठीक, उसके बाद में दूसरा देखेंगे कि ये तो हमको पता चल गया कि इस टेस्ट की क्या ड्रॉबैक होती है। ये तो इसकी एडवांटेज है, इकोनॉमिकल टेस्ट है। ड्रॉबैक क्या होती है, तो ये जो टेस्ट है हम किस पे कर रहे हैं, नो लोड पे कर, कर रहे हैं वो टेस्ट। तो फुल लोड पर मशीन में क्या-क्या चेंजेस होगा उसकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे नहीं मिलेगी, क्योंकि फुल लोड पर आर्मेचर करंट का मैग्नीट्यूड हाई रहेगा। ठीक है, नो लोड पे आर्मेचर करंट बहुत कम होती है और फुल लोड पे आर्मेचर करंट का मैग्नीट्यूड क्या होगा, बढ़ेगा। तो जब आर्मेचर करंट बढ़ती है तो वहाँ पे क्या होता है, armature reaction directly proportional to क्या होता है, load, directly proportional to armature current होता है। तो आर्मेचर करंट जब बढ़ेगी फुल लोड पे तो आर्मेचर रिएक्शन होगा, आर्मेचर रिएक्शन होगा तो उसके कारण कार्बन ब्रशेस पे स्पार्किंग होगी, क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट होगा, कार्बन ब्रश पे स्पार्किंग होगी। ठीक, तो मशीन का टेम्परेचर राइज होगा। ठीक है, कार्बन ब्रश पे स्पार्किंग होगी मतलब कम्यूटेशन की कंडीशन वहाँ पे पुअर होगी। तो यहाँ पे मशीन का जो टेम्परेचर राइज हो रहा है ऑन फुल लोड, वो हमको नहीं पता चल पाएगा कि फुल लोड पे मशीन का टेम्परेचर कितना होगा। फुल लोड पे कम्यूटेशन की क्या कंडीशन होगी, यानी कम्यूटेशन की कंडीशन क्या होगी, मतलब फुल लोड पर कार्बन ब्रश पे कितनी स्पार्किंग होगी, कम्यूटेशन की क्या कंडीशन होगी, वो नहीं पता चलेगा। फुल लोड पर जो आर्मेचर रिएक्शन का क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट होता है उससे होता है फ्लक्स डिस्टॉर्शन, और फ्लक्स डिस्टॉर्शन के कारण जो आयरन लॉस है वो 50% तक इंक्रीज हो जाता है, तो उसकी इंफॉर्मेशन हमको नहीं मिलेगी। तो कहने का मतलब है कि ये टेस्ट तो है एक नो लोड टेस्ट है, तो फुल लोड पर मशीन में जो भी चेंजेस होंगे उन सभी की इंफॉर्मेशन आपको इस टेस्ट में मिलने वाली नहीं है। ठीक है, तो ये इसकी ड्रॉबैक है कि आपको फुल लोड पर, ठीक है, फुल लोड पर जो मशीन का टेम्परेचर राइज है कितना उसके ता-, तापक्रम में वृद्धि होगी, टेम्परेचर कितना बढ़ेगा, इसको जानकारी आपको नहीं मिलेगी। ठीक है, कम्यूटेशन, कम्यूटेशन यानी कि स्पार्किंग एट कार्बन ब्रश, इसकी इंफॉर्मेशन आपको नहीं मिलेगी। ठीक है, change in, change in iron loss due to flux distortion, इसकी इंफॉर्मेशन आपको नहीं मिलेगी।
तो ये सब जो इंफॉर्मेशन है वो हमको यहाँ पे प्राप्त नहीं होती है, ठीक। तो याद रहेगा नो लोड टेस्ट है, कौन सी मशीन में करोगे? शंट मशीन में। क्या करते हैं, नो लोड लॉस को पहले से आइडेंटिफाई कर लेते हैं और any value of armature current पर टोटल लॉस लेकर के एफिशिएंसी को प्री डिटरमाइन कर सकते हैं। तो ये इसकी एडवांटेज है कि एफिशिएंसी को आप प्री डिटरमाइन कर लेते हो। इकोनॉमिकल टेस्ट है, स्मॉल अमाउंट ऑफ पावर की रिक्वायरमेंट है, बट इसकी ड्रॉबैक है कि ये नो लोड टेस्ट है, तो फुल लोड पर temperature rise, commutation and change in iron loss due to flux distortion, इनकी इंफॉर्मेशन हमको नहीं मिलेगी। इसके बाद में रीजनरेटिव टेस्ट यानी कि हॉपकिंसन टेस्ट, इसी को क्या बोलते हैं, बैक टू बैक टेस्ट भी बोलते हैं, बैक टू बैक टेस्ट। तो ये जो टेस्ट है एक ऐसा टेस्ट है, एक फुल लोड टेस्ट है, फुल लोड टेस्ट है, रीजनरेटिव टेस्ट है, ठीक। तो फुल लोड टेस्ट है, रीजनरेटिव टेस्ट है, इसमें इस किस मशीन में करोगे, शंट मशीन में। तो यहाँ पे हमको क्या चाहिए, टू आइडेंटिकल शंट मशीन, ये होना जरूरी है। यदि हमारे पास में टू आइडेंटिकल शंट मशीन नहीं है तो आप इस टेस्ट को कंडक्ट नहीं कर पाओगे। तो टू आइडेंटिकल शंट मशीन का होना इसमें आवश्यक है, कंपलसरी है, तभी इस टेस्ट को आप यहाँ पे कंडक्ट कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम टू आइडेंटिकल शंट मशीन का यूज करते हैं, फुल लोड टेस्ट है। तो क्या करते हैं, एक मशीन को एज अ मोटर और दूसरी मशीन को एज अ जनरेटर रन करते हैं, और दोनों मशीन को क्या करते हैं, मैकेनिकली कपल्ड कर देते हैं, ठीक। अब ये दोनों कैसी मशीन है, यहाँ पे शंट मशीन है, तो यहाँ पे ये दोनों शंट मशीन है, तो इस प्रकार से ये भी शंट मशीन है और ये भी एक शंट मशीन है, ठीक। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम यहाँ पे इस मोटर को वोल्टेज अप्लाई करेंगे, इसमें करंट फ्लो होगी, ये स्टार्ट हो जाएगी, जनरेटर को ड्राइव करेगी, जनरेटर को ड्राइव करेगी तो हम यहाँ पे एक अरेंजमेंट बनाएँगे, यहाँ पे एक वोल्ट मीटर लगा देंगे, ठीक, और इसके एक्साइटेशन को वेरी करेंगे। जब इसकी वोल्टेज, ठीक है, इनपुट वोल्टेज के इक्वल होगी तो वोल्ट मीटर क्या शो करेगा, जीरो वोल्ट। तो इस स्विच को क्लोज कर देंगे। तो जैसे ही इस स्विच को क्लोज करेंगे तो ये जनरेटर का जो आउटपुट है वो मोटर के लिए इनपुट हो जाएगा। तो यहाँ पे टू आइडेंटिकल मशीन का यूज करेंगे, एक को मोटर दूसरे को जनरेटर, दोनों को मैकेनिकली कपल्ड करेंगे। मोटर का जो आउटपुट होता है वो जनरेटर के लिए इनपुट और जनरेटर का जो आउटपुट होता है वो मोटर के लिए इनपुट हो जाता है।
ठीक, तो यदि इन दोनों मशीनों में कोई लॉस नहीं है तो दोनों मशीनें इनफाइनाइट टाइम तक क्या करेंगी, एक बार स्टार्ट करने पर इनफाइनाइट टाइम तक रन करते रहेंगी। यदि कोई लॉस नहीं है, दोनों कैसी हैं, आइडल मशीनें हैं। बट ऐसा होगा नहीं, दोनों मशीनों में लॉस होगा। तो यदि एक बार ऑन करके सप्लाई को हम ऑफ कर दें यहाँ पे, तो जो लॉस होगा उस लॉस में पावर डिसिपेट होते जाएगी और धीरे धीरे इनकी स्पीड डिक्रीज होगी और मोटर रुक जाएगी, दोनों मशीनें स्टॉप हो जाएँगी। यदि दोनों मशीनों को कंटिन्यू रन करना है तो इन दोनों मशीनों में जो टोटल पावर लॉस हो रहा है उसके इक्वल क्या देनी पड़ेगी आपको, इनपुट पावर देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे जो इसको इनपुट पावर दे रहे हैं, ये इनपुट पावर किसके इक्वल होती है, तो दोनों मशीनों में होने वाले टोटल लॉस के इक्वल होती है। ठीक है, तो इनपुट पावर दोनों मशीनों के टोटल लॉस के इक्वल है। तो क्या करेंगे, दोनों मशीनों के कॉपर लॉस को कैलकुलेट करके टोटल लॉस में से माइनस कर देंगे, तो दोनों मशीनों का क्या मिल जाएगा, स्ट्रे लॉस। उस स्ट्रे लॉस को टू से डिवाइड कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, ईच मशीन का स्ट्रे लॉस। तो ईच मशीन का स्ट्रे लॉस मिल गया है तो उसके साथ मशीन का कॉपर लॉस ऐड कर देंगे और एफिशिएंसी को कैलकुलेट कर लेंगे। तो ये क्या है, एक फुल लोड टेस्ट है। ठीक है, तो इस टेस्ट की क्या एडवांटेज होती है कि ये भी इकोनॉमिकल है, क्योंकि ये भी क्या है, इकोनॉमिकल। लेकिन यदि दोनों में देखें, इन दोनों में कौन ज्यादा इकोनॉमिकल है, स्विमबर्न है, क्योंकि यहाँ पे टोटल पावर किसके इक्वल है, दो मशीन के फुल लोड लॉस के इक्वल है। यहाँ पे टोटल पावर कितनी है, एक मशीन के नो लोड लॉस के इक्वल है। तो यहाँ पे पावर की रिक्वायरमेंट कम है, यहाँ पे पावर की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है। तो दोनों में ज़्यादा इकोनॉमिकल कौन सा है, स्विमबर्न टेस्ट होता है। लेकिन इसकी एडवांटेज और भी है कि इसके साथ हम क्या कर सकते हैं कि जो फुल लोड पर टेम्परेचर राइज है, ठीक है, तो टेम्परेचर राइज आपको मिल जाएगा एट फुल लोड, तो ये आपको पता चल जाएगा। ठीक है, कम्यूटेशन की कंडीशन क्या है एट फुल लोड, ये आपको मिल जाएगा, यानी स्पार्किंग एट कार्बन ब्रश क्या है वो आपको मिल जाएगा। ठीक, दूसरा change in iron loss at full load due to flux distortion, ये भी आपको मिल जाएगा। तो ये सारी इंफॉर्मेशन जो कि हमको नो लोड टेस्ट में नहीं मिल रही थी वो यहाँ पे मिल जाएगी। इसकी केवल एक ही ड्रॉबैक होती है और वो ड्रॉबैक है कि इसमें टू आइडेंटिकल शंट मशीन का यूज करना पड़ता है। ठीक, इसके बाद में रिटार्डेशन या रनिंग डाउन टेस्ट है। तो ये जो टेस्ट है ये भी हम किसमें करते हैं, डीसी शंट मशीन में करते हैं। ठीक, तो ये जो टेस्ट है इस टेस्ट के द्वारा हम मशीन का क्या फाइंड करते हैं, तो मशीन का जो स्ट्रे लॉस है, ये स्ट्रे लॉस किस टेस्ट के द्वारा डायरेक्ट मेजर करते हैं? तो रिटार्डेशन या रनिंग डाउन, ठीक है। वैसे तो सभी में हम स्ट्रे लॉस को सेपरेट करते हैं, बट यदि बोलेगा स्ट्रे लॉस मेजर करने के लिए किस टेस्ट का यूज करते हैं, रिटार्डेशन या रनिंग डाउन टेस्ट का यूज करते हैं। तो इस टेस्ट में क्या करते हैं हम, मशीन को, जो हमारी ये मशीन है, ठीक है, इसको वोल्टेज अप्लाई कर देंगे और वोल्टेज अप्लाई करके, ठीक, इसको हम, ये फील्ड है, फील्ड के सीरीज में एक रेजिस्टेंस लगाया, फील्ड कंट्रोल मेथड है, तो इसके फील्ड को वीक करेंगे, इसकी स्पीड को इंक्रीज करेंगे, इसको slightly greater than rated speed, ठीक है, तो slightly greater than rated speed, ठीक, इस स्पीड पर इसको रन करके इसका जो आर्मेचर कनेक्शन है, इसके आर्मेचर कनेक्शन को सप्लाई से डिस्कनेक्ट कर देंगे, छोड़ देंगे। सप्लाई से डिस्कनेक्ट करके क्या करोगे, उसको ऐसा छोड़ दोगे, कहीं कनेक्ट वनेक्ट नहीं करना है, ठीक। फील्ड में अभी भी करंट फ्लो होगी, फील्ड अभी भी फ्लक्स सेटअप करता रहेगा, सिर्फ आर्मेचर को डिस्कनेक्ट किया। तो यहाँ पे इसमें क्या होते रहेगा, अभी भी रोटेशन के कारण, है ना, काइनेटिक एनर्जी के कारण रोटेट कर रहा है, तो रोटेशन के कारण क्या होगा, फ्रिक्शन लॉस होगा। रोटेशन के कारण क्या होगा, आयरन लॉस, क्योंकि फ्लक्स प्रेजेंट है तो आयरन लॉस भी होगा और फ्रिक्शन लॉस भी होगा। तो इसकी जो काइनेटिक एनर्जी है जिसके कारण ये रोटेट कर रहा है, वो एनर्जी फ्रिक्शन लॉस में और आयरन लॉस में वेस्ट होगी, यानी कि स्ट्रे लॉस में वेस्ट होगी, ठीक। तो इसकी जो काइनेटिक एनर्जी होती है, उस काइनेटिक एनर्जी को क्या करते हैं हम, स्ट्रे लॉस में वेस्ट करते हैं, ठीक। और यदि हम काइनेटिक एनर्जी मेजर कर लेते हैं तो हमको क्या मिल जाएगा, स्ट्रे लॉस मिल जाएगा। तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी की हेल्प से हम क्या करते हैं, स्ट्रे लॉस को मेजर करते हैं, ठीक है। तो स्ट्रे लॉस मेजर करने के लिए क्या यूज करते हैं, मशीन की काइनेटिक एनर्जी को यूटिलाइज करते हैं, ठीक। इसके बाद में जो फील्ड टेस्ट है ये किसमें करते हो, हम्म, तो फील्ड टेस्ट केवल डीसी सीरीज मशीन में करते हैं। तो डीसी सीरीज मशीन के लिए एक ही टेस्ट हो गया और स्मॉल डीसी सीरीज मशीन के लिए एक ही टेस्ट हो गया, डायरेक्ट टेस्ट मेथड हो गया, ठीक है। तो ये जो है इस टेस्ट में भी हम कितनी मशीन का यूज करते हैं, टू आइडेंटिकल मशीन का। तो यहाँ पे भी हम two identical DC series motor का यूज करते हैं, ठीक। तो यहाँ पे भी टू आइडेंटिकल है और यहाँ पे भी टू आइडेंटिकल है, तो इन दोनों में क्या सिमिलरिटी है, कि दोनों में टू आइडेंटिकल मशीन का यूज करते हैं। हॉपकिंसन और फील्ड टेस्ट में क्या सिमिलरिटी है कि दोनों में टू आइडेंटिकल मशीन का यूज करते हैं। अब यहाँ पर भी एक मशीन को हम क्या करते हैं एज अ मोटर और दूसरी मशीन को एज अ जनरेटर यूज करते हैं। तो यहाँ पर भी हम एक मशीन को एज अ मोटर और दूसरी मशीन को एज अ जनरेटर यूज करते हैं और दोनों मशीन को क्या करते हैं, मैकेनिकली कपल्ड कर देते हैं। तो दोनों मशीन को हमने यहाँ पे मैकेनिकली कपल्ड कर दिया है, ठीक है। अब ये जो मोटर है, इस मोटर को हम सप्लाई देंगे, ये मोटर का फील्ड है, सीरीज फील्ड, मोटर को सप्लाई देंगे और जनरेटर का जो फील्ड होता है, जनरेटर के फील्ड को हम क्या करते हैं, मोटर की सीरीज में कनेक्ट कर देते हैं। तो ये शो कर रहा है कि जनरेटर का फील्ड जो है मोटर की सीरीज में कनेक्ट है, ठीक। और इस जनरेटर का जो आउटपुट होता है उसको एक वेरिएबल रेजिस्टेंस में क्या करते हैं हम यहाँ पे वेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम दो देंगे इसको इनपुट V1 I1, यहाँ पे मिलेगा आपको आउटपुट V2 I2, जिसको कि आप क्या कर रहे हो, वेस्ट कर रहे हो। तो यदि एक ये पूरा सेट है कोई, इसको इनपुट दे रहे हैं V1 I1 और ये इसका आउटपुट है V2 I2, ठीक। तो आउटपुट और इनपुट, सॉरी इनपुट और आउटपुट, इनपुट और आउटपुट किसी भी मशीन में या किसी भी जगह पर इनपुट और आउटपुट का जो डिफरेंस है वो क्या होता है, टोटल लॉस हो जाएगा। तो इस सेट का टोटल लॉस हो जाएगा। तो इनपुट और आउटपुट दोनों को मेजर कर लेंगे अमीटर वोल्ट मीटर से पावर को, तो दोनों का जो डिफरेंस है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, टोटल लॉस हो जाएगा। अब टोटल लॉस आपको पता है, तो टोटल लॉस पता है तो इसका कॉपर लॉस, इसका कॉपर लॉस निकाल लो, कॉपर लॉस को माइनस कर दो तो क्या मिल जाएगा, स्ट्रे लॉस। स्ट्रे लॉस को टू से डिवाइड कर दो, ठीक है, तो क्या मिल जाएगा, stray loss of each machine मिल जाएगा। और जब स्ट्रे लॉस मिल गया तो कॉपर लॉस वापस ऐड कर दो अलग अलग मशीन का, उस मशीन का टोटल लॉस मिल जाएगा, एफिशिएंसी को कैलकुलेट कर लो, ठीक। तो यहाँ पे जो जनरेटर का फील्ड है इसको हम मोटर के सीरीज में क्यों कनेक्ट करते हैं, तो इसको कनेक्ट करने का रीजन होता है कि दोनों की स्पीड कैसी है, सेम, मैकेनिकली कपल्ड है तो स्पीड सेम है, दोनों में आयरन लॉस सेम होगा, लेकिन मैग्नेटिक लॉस जो होता है, मैग्नेटिक लॉस मतलब हिस्टेरिसिस और एडी करंट लॉस जो होते हैं वो किस पे डिपेंड करते हैं, फ्लक्स डेंसिटी पे। हिस्टेरिसिस लॉस जो होता है वो फ्लक्स डेंसिटी की पावर 1.6 पे, और एडी करंट लॉस जो होता है वो स्क्वायर पे डिपेंड करता है। तो दोनों की फ्लक्स डेंसिटी भी क्या होनी चाहिए, इक्वल।
तो इसकी करंट अलग है तो इसकी फ्लक्स अलग होगी, इसकी करंट अलग है, यदि इसको यहाँ कनेक्ट कर देंगे तो उसकी फ्लक्स अलग हो जाएगी, तो दोनों की फ्लक्स अलग होगी तो दोनों का फिर मैग्नेटिक लॉस अलग अलग हो जाएगा। तो यदि दोनों का मैग्नेटिक लॉस अलग है तो दोनों के स्ट्रे लॉस अलग हो जाएँगे, तो टू से डिवाइड नहीं कर पाएँगे। तो हमको टू से डिवाइड करना है, तो हम ये चाहते हैं कि दोनों के magnetic loss and mechanical loss यानी कि स्ट्रे लॉस इक्वल हो, तो इसलिए दोनों की फील्ड सेम होनी चाहिए, तो इसलिए दोनों को सीरीज में कनेक्ट कर देते हैं, जिससे जितनी फ्लक्स इसकी होगी उतनी ही फ्लक्स इसकी होगी। तो दोनों का मैग्नेटिक फील्ड भी सेम है, दोनों की स्पीड भी सेम है, तो दोनों में मैकेनिकल एंड मैग्नेटिक लॉस की वैल्यू इक्वल होगी। तो दोनों के मैग्नेटिक लॉस को इक्वल करने के लिए, यानी कि आयरन लॉस को इक्वल करने के लिए हम क्या करते हैं, जनरेटर के फील्ड को मोटर के सीरीज में कनेक्ट करते हैं। ठीक, तो यदि बोलेगा ट्रैक्शन मोटर के लिए किस टेस्ट का यूज करेंगे, तो ट्रैक्शन मोटर के लिए किस टेस्ट का यूज करोगे, सीरीज। ट्रैक्शन में कौन सी मोटर यूज करते हो, सीरीज मोटर, तो किस टेस्ट का यूज करोगे, फील्ड टेस्ट का यूज करोगे। ठीक है, तो समझ में आ गया, ये नोट कर लिए, इसको नोट कर लूं। इसके बाद फिर इंडक्शन मोटर देखते हैं।